पूरे देश में आज मकर सक्रांती का पर्व मनाया जा रहा है, कोईलांचल धनबात के नदियो तलाव में लोग आस्ता की दुख्की लगा रहे हैं जाकर्ण और बंगाल के सीमा परिस्तित बराकर में काफी लोग संख्या में इस नान ध्यान करने पहुँचे और पास के मंदिरों में पूजा पाज किया जोते शास्त्र के मुताबिक जब सूर्य धनूरासी से मकराशी में प्रवेश करते हैं तब मकर सक्रांती मनाई जाती है खगोल शास्त्र के मुताबिक देखत सूर्य जब दक्षिनायन से उत्तरायन होते हैं या प्रित्वी का उत्री गोलार्ध सूर्य की और मुर जाता है उस दिन से मकर सक्रांती का पर्वा मनाया जाता है मकर सकरांती हर वर्ष 14 या 15 जनवरी को मनाई जाती है शास्त्रों के अनुसार सूरे जब दक्षिनायन में रहते हैं तो उस अविदी को देवताओं की रात्री वा उत्तरायन के 6 मां को दिन कहा जाता है दक्षिनायन को नघरात्मक और अंधकार का प्रतीत तथा उत्तरायन को सकरात्मक इवं प्रकास का प्रतीत माना जाता है मकर सकरांती की इतिती को इस बार लेकर बड़ी ही उल्जन है पंचांग में शूरे के मकर रासी में गोचर की अलग-अलग ताइमिंग की वज़े से ये स्तिती उत्पन हुई है हाला कि पंडितों का कहना है कि मकर सकरांती मनाने की उत्तम तिती 14 जन्वरी की ही है मकर सक्रांती पर गंगा स्नान दान पुन्य और पूजा पात का विशेश महत्व होता है इस दिन गुड काले कंबल उनी कपड़े और खिचणी का दान शुब माना जाता है बाव जो अब लोग क्या बुलता है वो जो यह है हम लोग का जो पॉक्स होता है हम होता है वो नहीं होता है वहने बिमारी का दावाई है जो हम लोग को जो नौया चाओल जो आता है उसका अभी लोग क्या करता है यह लोग चाओल नौया धान बीक करके रेशन का चाओल खात आज का दिन महा इस सब क्यों मनाया जाता है क्यों जाता है यह आज का दिन भोगी राद जो गॉंगा लेका है वो जो शागर बंग्षा उद्धर मुठा मुठा मुक्ति मिला आज का दिन इसलिए हर बर्स हिंदु जहां जो रहता है वो लोग गॉंगा शागर जुरूर जाता है गॉंगा शागर जाकर किस्रान करता आज का पीदिन इस बिसे में यही बोलेंगे कि प्रभू का बहुत बहुत धन्यवाद कि जिस तरह से रात कटा उसी तरह से सुबा हुआ दिन भी इस और के ही रजा में कटे सारे संसार को इस और भला करे सभी संत महात्मा को भला करे उसके पीछे हम सभी को भला करे दातार किर्पा करे उन् अगर आप इस चैनल पर नए हैं, तो हमारे चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब जरूर करें, ताके आने वाली देश-विदेश की खबरें आपको मिलती रहें. स्वादेश वानी